नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो यूके ट्रिपल एस ने चार पाँच दो हज़ार बाईस को तीन इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पर दी है। पहली अपडेट आपकी है वीडियो वीपीडीओ के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन संबंधित, दूसरी अपडेट आपकी है कनिष्ठ सहायक से संबंधित और तीसरी अपडेट आपकी है फॉरेस्टर से संबंधित यानी कि वन दरोगा से संबंधित है। जो पहली अपडेट है वो ये है कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है सत्रह से सत्ताईस के बीच में होना है आपके सीरियल नंबर के हिसाब से। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात लिखी गई है जो वो डॉक्यूमेंट से संबंधित लिखी गई है कि आपके जो डॉक्यूमेंट है वो फॉर्म के लास्ट डेट जो फिल होने की थी उससे पहले के होने चाहिए, मतलब कि आपके डॉक्यूमेंट जो है वैलिड होने चाहिए, कोई इनवैलिड डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं होना चाहिए, ठीक है। विशेष तौर पर यहाँ पर लिखा गया है ओबीसी और ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र के संबंध में, ठीक है, क्योंकि आ, पहले भी इससे संबंध में कठिनाइयाँ आई हैं, इस वजह से इसके बारे में लिखा गया है कि आपकी डॉक्यूमेंट जो है पहले के होने चाहिए और ये जो है वैलिड होने चाहिए, यही इसमें लिखा गया है। बाकी यहाँ पर नौ एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस का जो आपका ई डब्ल्यू एस की वैलिडिटी है उस हिसाब से आपकी वैलिडिटी होनी चाहिए ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र की, ठीक है। तो ये ज़्यादा कुछ खास नहीं इसमें, इसमें डॉक्यूमेंट के बारे में ही है, ये पहले भी हमने आपको बता रखा है। नेक्स्ट देखते हैं, जो नेक्स्ट है संवाद दो सौ तेरह, ये कनिष्ठ सहायक से संबंधित है। और यहाँ पर जिसको भी डाउट हो रहा था कि कैसे हमारा कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगा कनिष्ठ सहायक में, तो सात सौ उनसठ पदों पर ये वैकेंसी है अभी फ़िलहाल, ठीक है। पहले तो आई थी सात सौ छियालीस पदों पर, फिर ये बढ़कर सात सौ उनसठ हो गई हैं, ठीक है। जो जिसमें से पाँच सौ तीस पद जो है आपके टंकण यानी कि टाइपिंग के लिए हैं और बाकी जो पद हैं इसके बाद वो नॉन टाइपिंग वाले हैं। और टाइपिंग के लिए कितने बच्चों को लिया गया है, तो वन फोर्थ लिया गया है, मतलब कि चार गुना बच्चों को लिया गया है। तो दो हज़ार छियासी अभ्यर्थियों को यहाँ पर टंकण के लिए बुलाया गया है। शेष जो अभ्यर्थी हैं दो सौ सत्ताईस, उन अभ्यर्थियों में वो अभ्यर्थी यानी कि वो टंकन अगर देते हैं, वो टाइपिंग टेस्ट देते हैं और वो क्वालिफाई नहीं करते हैं तो भी वो सूची में रहेंगे, वो इन पदों के लिए जो है एलिजिबल होंगे। कौन से पदों के लिए? दो सौ सत्ताईस पदों के लिए, ठीक है। अगर वो टाइपिंग देते हैं और वो बाहर हो जाते हैं टाइपिंग में तब भी वो एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। तो यही इसमें लिखा गया है। और ये जो कैंडिडेट हैं जो टाइपिंग निकाल लेते हैं वो सभी पदों के लिए एलिजिबल होंगे, लेकिन उनकी मेरिट के हिसाब से उनका सिलेक्शन उसमें किया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आपका जब टाइपिंग टेस्ट होगा उसकी डेट जल्द ही आयोग आपको बता देगा। तो ये कनिष्ठ सहायक से संबंधित अपडेट है, उनतीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को इसका रिजल्ट आ चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फॉरेस्टर की। तो देखिए फॉरेस्टर का एक ऑफिस मेमोरेंडम यहाँ पर जारी किया है यूके ट्रिपल एस सी ने, और इसमें देखिए हाँ पिटिशन डाली गई थी, आ, बहुत सारे पिटिशनर हैं यहाँ पर, और तो उन्होंने पिटिशन डाली थी, आपको पता है इसका मामला क्या चल रहा है, ठीक है। और तो दस पर्सन यहाँ पर है इस पिटिशन में। और इसमें देखिए सबसे पहले मामला क्या है, तो यहाँ पर देखिए पहला तो देखिए there is huge difference between actual number and normalise number, ठीक है। ये आपको पता है कि एक्चुअल नंबर और नॉर्मलाइज नंबर में बहुत ज़्यादा अंतर है। दूसरा 132 क्वेश्चन में डिलीट हो गया 1800 में से, जो कि 20% है, ठीक है, लगभग। और नेक्स्ट देखिए जो मैनर है, लॉ है, उसके हिसाब से यहाँ पर डिलीट नहीं हुए क्वेश्चन। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए सेम फैमिली से हाँ, बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो ये एक इसमें पिटिशन डाली गई थी। और बाकी देखिए यहाँ पर ब्रीफ फैक्ट यहाँ पर दिए गए हैं, डेट अबाउट एग्जामिनेशन। देखिए 316 पदों पर वैकेंसी आई थी और इसका नोटिफिकेशन इशू होता है 18/12/2019 को। सिलेबस में लिखा गया है साफ साफ कि आपकी जो एन सी ई आर टी होगी नाइन टेंथ की, उसके हिसाब से आपका सिलेबस रहेगा, ठीक है। रिटन एग्जाम इसका 16 से 25 जुलाई के बीच में होता है, 18 सितंबर में, और 31 जुलाई से 6 अगस्त के बीच में ऑब्जेक्शन इसमें इनवाइट किया जाता है। तो ऑब्जेक्शन इसमें रेज करने का टाइम दिया गया था। After due examination by subject expert revise answer key issued. Revise answer key आई थी आपकी 8/1/2022 को, रिजल्ट वॉज पब्लिश 8/1/2022, ठीक है। डिलीशन क्वेश्चन के बारे में भी लिखा गया है। आपके इसमें ऑब्जेक्शन जो है आए थे दो हज़ार इक्यासी ऑब्जेक्शन में आए थे, जिसमें से चौदह सौ सैंतालीस ऑब्जेक्शन यूनिक ऑब्जेक्शन, ठीक है। और इसमें से इन्होंने क्या किए, 332 क्वेश्चन को डिलीट कर दिए। इसके बाद 332 में से जो क्वेश्चन डिलीट किए हैं इसको डिलीट किया है इन्होंने आउट ऑफ सिलेबस के बेस पर, ठीक है। आउट ऑफ सिलेबस के बेस पर इन्होंने 332 क्वेश्चन को डिलीट किया है, ये इनका कहना है। और बाकी यहाँ पर बाकी इन्होंने कुछ एग्जाम्पल भी दिए हैं अदर स्टेट के, जैसे उत्तर प्रदेश का एग्जाम्पल दिया है कि यहाँ पर भी ऐसा हुआ है करके, और ये एक एग्जाम्पल दिया है आपको कि डिलीट क्वेश्चन का ये फंडा है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए 12 कैंडिडेट का जो है सिलेक्शन हुआ है सेम फैमिली से, और इनका रोल नंबर भी जो है आसपास में ही है, और इन्होंने मार्क्स भी जो है ऑब्टेन जो किए हैं वो क्लोज हैं, ठीक है। तो इस पर भी यहाँ पर बताया आयोग ने। और ये देखिए एक कुछ यहाँ पर लिखा है, answering pattern analysis examinee the frequency of answer submitted by the candidate at 15 minute intervals during the examination. तो यहाँ पर इन्होंने इसको भी एनालिसिस किया और ये भी जो है आपको कंडीशन जो है ये भी रिप्रेजेंटेशन जो है फॉल्स पाई गई, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और सीसीटीवी एनालिसिस भी इन्होंने यहाँ पर किया है इस पर। और यहाँ पर देखिए 12 में से ओनली 2 जो है सेम फैमिली से यहाँ पर हैं, ठीक है, तो ये इनका कहना है। तो ओवरऑल जो जजमेंट आई है, तो लास्ट में जो आपकी ये रिप्रेजेंटेशन है पिटिशनर की, तो ये यहाँ पर डिस्पोज कर दी गई है। और ये अभी तक की अपडेट है uksssc फॉरेस्टर की, ठीक है। तो ये है आपका फॉरेस्टर की अपडेट। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.